अपने हंटिंग कोडर ब्लॉग को हमने पिछले वीडियो में होस्ट किया था। हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से इसको पूरी दुनिया के लिए हम लोग होस्ट कर सकते हैं और हम किस तरह से एक यूआरएल जनरेट कर सकते हैं जिस पर विजिट करके कोई भी हमारे ब्लॉग को देख पाएगा। आज के इस वीडियो में देखेंगे किस तरह से गूगल एनालिटिक्स, सर्च कंसोल जैसी बहुत ही महत्वपूर्ण सर्विसेज हम लोग अपने ब्लॉग के अंदर लगा सकते हैं, खासकर NextJs में रहते हुए। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा और इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यार हम लोगों ने पिछले वीडियो में करा क्या था कि हंटिंग कोडर ब्लॉग को डिजिटल ओशन ऐप प्लेटफॉर्म पर डाला था और वो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि किस तरह से हमने किया था। ये डिजिटल ओशन का मेरा डैशबोर्ड है, मैंने ये जो हमारी एप्लीकेशन है इसको डिजिटल ओशन पर होस्ट कर दिया था और डिजिटल ओशन ऑटोमेटिकली आपको ये पैडलॉक दे देता है जो कि एस एस एल भी कहलाता है और ये काफ़ी अच्छा फीचर है डिजिटल ओशन का, काफ़ी बढ़िया लगता है। और ये चीज़ आपको वर्सल में, ए डब्ल्यू एस में और वर्सल में भी देखने को मिल जाएगी, लिनोड में देखने को मिल जाएगी। अलग अलग तरह की सर्विसेज ये सारे होस्टिंग प्रोवाइडर्स प्रदान करते हैं, ठीक है। एक अच्छा होस्टिंग प्रोवाइडर चुनो और अपना काम जो है चालू करो, चाहे वो कोई सा भी हो, जो सस्ता पड़े और टिकाऊ पड़े, जिस हिसाब से आपका बजट है आप उस हिसाब से, और कॉम्प्लेक्सिटी एप्लीकेशन की सीवियरिटी है उस हिसाब से आप लोग चूज़ कर सकते हो। अभी फ़िलहाल के लिए ये ब्लॉग यहाँ पर बिल्कुल सही से काम कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं चाहता क्या हूँ कि हंटिंग कोडर डॉट कॉम जो कि मैंने ऑलरेडी खरीद रखा है उसको इससे कैसे पॉइंट कराऊंगा, उसके लिए मुझे जाना पड़ेगा डिजिटल ओशन के अंदर और अपना डोमेन ऐड करना पड़ेगा डिजिटल ओशन के अंदर। अगर मैं यहाँ पर अपने इस एप्लीकेशन को खोलूँ जो कि मेरी एक डिजिटल ओशन ऐप है, डिजिटल ओशन की जो एप्लीकेशन है इसके अंदर डोमेन का ऑप्शन आता है। यहाँ पर अगर मैं एडिट पर क्लिक करूँ तो ये मुझे ऑप्शन देता है एक डोमेन को ऐड करने का, और मैं यहाँ पर डोमेन को ऐड करूँगा, मैं कहूँगा हंटिंग कोडर डॉट कॉम, ठीक है। और W W W dot hunting coder dot com पर मैं यहाँ पर जा सकता हूँ या फिर मैं हंटिंग कोडर डॉट कॉम को ही इस तरह से कर सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखना आप लोग होगा क्या, ये मेरे से पूछ रहा है कि क्या चाहते हो आप, क्या आप खुद से डोमेन अपना मैनेज करना चाहते हो या फिर हम मैनेज करें। तो मैं कहूँगा यार आप लोग कर दो मैनेज, आप बढ़िया कर दोगे, ठीक है। तो मैं तो उससे होगा क्या, मैं आपको बताता हूँ। बेसिकली क्या होगा कि यहाँ पर डिजिटल ओशन डैशबोर्ड से आप अपने डोमेन्स को देख पाओगे कि किस तरह से चीज़ें हो रही हैं, और अगर आप लोग you manage the domain पर करोगे तो आपको पॉइंट कराना पड़ेगा इस पर्टिकुलर चीज़ से, ठीक है। और यहाँ पर ये दे रहा है कि भाई सी नेम एलियस ये डाल दो और अपना डोमेन अपने आप मैनेज करो। लेकिन अगर मैं यहाँ पर लिखूँ we manage the domain तो मैं डोमेन को डिजिटल ओशन के अंदर ले आऊँगा और मैं ऐसा करना काफ़ी प्रेफर करता हूँ, ठीक है। तो मैं जल्दी से क्या करूँगा, अपने गोडैडी डैशबोर्ड पर जाऊँगा, फिर इसके बाद जो आपका डोमेन है आप उसमें मैनेज पर क्लिक कर दें, जैसे कि मैंने कर दिया है। और यहाँ पर जैसे ही आप ये काम करोगे लोड हो रहा है, पता नहीं क्यों इतना स्लो ये चल रहा है, आ, शायद अभी खुलने वाला है ये, मैं वेट कर रहा हूँ उसके खुलने तक का, काफ़ी टाइम लेकर ये खुला। तो मैंने मैनेज डीएनएस पर क्लिक किया और मैनेज डीएनएस पर क्लिक करने के बाद मैं क्या करूँगा कि चेंज करूँगा, नेम सर्वर्स को चेंज करूँगा। और ये करने से क्या होगा कि जो मेरा डोमेन है वो चला जाएगा मेरे डिजिटल ओशन के अंदर। तो यहाँ पर देखो enter my own name servers, ठीक है। तो मैं ये जो नेम सर्वर्स हैं जो कि मुझे डिजिटल ओशन ने दिए हैं वो मैं यहाँ पर तीनों के तीनों ऐड कर दूँगा, ठीक है। एक, दो और एक एन एस थ्री होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर N S three dot digital ocean dot com कर दूंगा, सेव पर क्लिक करूँगा और ये थोड़ा सा टाइम लेता है यहाँ पर, अ, पॉइंट करने में। तो ये मेरा जो डोमेन है इसके बाद आ जाएगा। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ yes I consent to update the name servers for the following domains. Hunting coder dot com जो है वो यहाँ पर success your request is in progress और ये अड़तालीस घंटे में यहाँ पर ग्लोबली अपडेट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं ऐड डोमेन पर क्लिक करूँगा, ठीक है, ये डोमेन मेरा ऐड हो जाएगा और जैसे ही ये डोमेन ऐड होगा, यहाँ पर आप लोग देखो hunting coder dot com status pending आ रहा है, अभी थोड़ा टाइम लेगा ये, ठीक है, कभी-कभी बहुत ज़्यादा टाइम ले लेता है और मेरे साथ ऐसा भी हुआ है कि कभी-कभी इसने पाँच दस मिनट में ही असर कर दिया, ठीक है। तो it depends upon the luck और कभी-कभी बहुत ज़्यादा टाइम भी ले लेता है, पूरे के पूरे अड़तालीस घंटे भी लगे हैं मेरे, मेरा एक्सपीरियंस है। अब यहाँ पर क्या होगा कि जो हंटिंग कोडर डॉट कॉम है उस पर आप लोग जब विजिट करोगे तो ये आपको देखने को मिलेगा और इसके लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा, बट इतना ही प्रोसीजर है, मैंने आपको बता दिया, ठीक है। फ्यूचर में अगर आप लोग चेंज करना चाहते हो कि ये डोमेन से आप क्या करो, हो सकता है आप इसको किसी ड्रॉपलेट पर पॉइंट कराना चाहते हो, उस केस में आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर डोमेन्स में जाना है, नीचे डोमेन्स आता है कहीं ना कहीं, यहाँ पर कहाँ पर आता है यार डोमेन्स, नेटवर्किंग में आता है शायद domain, if I am not wrong, ठीक है। Spaces, images, networking, monitoring, domains का ऑप्शन आता है यहाँ पर कहीं ना कहीं, ठीक है। अ, शायद मैं भूल रहा हूँ, नेटवर्किंग स्लैश डोमेन्स, ठीक है। तो ये सारा डिजिटल ओशन, अ, की Playlist में मैंने बता रखा है काफ़ी डिटेल में, तो वहाँ पर आप लोग देख लेना, ठीक है। अभी यहाँ पर हमारा जो हंटिंग कोडर डॉट कॉम है उसका काम तो पूरा हो चुका है, ठीक है। लेकिन अब हम क्या करेंगे कि चाहते हैं कि गूगल सर्च कंसोल पर भी हमारा हंटिंग कोडर डॉट कॉम हमें देखने को मिले, और ऐसा करने के लिए हम लोग जाएंगे search dot Google Google dot com slash search console. आप लोग गूगल पे सर्च करना सर्च कंसोल और आपको गूगल का सर्च कंसोल देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, एक नई प्रॉपर्टी ऐड करना है, तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करें और ऐड प्रॉपर्टी ये जो दिख रहा है ना आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है सिंपली आपको। अब मैं यहाँ पर लिखूंगा हंटिंग कोडर डॉट कॉम, ठीक है। अब यहाँ पर इसको मैं वेरीफाई कराना पड़ेगा मुझे इस प्रॉपर्टी को, हंटिंग कोडर डॉट कॉम मेरा है, ये वेरीफाई कराने के लिए ये मुझे कुछ चीज़ें बोल रहा है कि भाई आप क्या करो ना कि sign in to your domain name provider, copy the T X T record below into the D N S configuration of hunting coder dot com. तो मैं ये कॉपी करूँगा, ठीक है, और जाऊँगा यहाँ पर डिजिटल ओशन के डोमेन्स में। अब यहाँ पर hunting coder dot com select करूँगा अपना डोमेन, और इसके बाद मैं क्या करूँगा कि T X T record add कर दूँगा, ठीक है। तो टी एक्स टी रिकॉर्ड में किस तरह से ऐड करूँ, कहाँ पर, हाँ ये आ गया T X T record, T X T string यहाँ पर आ गई। होस्ट नेम में मैं क्या लिखूँगा, एट द रेट, और इसके बाद क्रिएट रिकॉर्ड, ठीक है, और ये रिकॉर्ड जो है ऐड हो जाएगा। अब मैं लिखूँगा वेरीफाई पर क्लिक करूँगा, ठीक है। अब ये वेरीफिकेशन के लिए यहाँ पर वेट कर रहा है और ये कह रहा है आपकी ओनरशिप वेरीफाई हो चुकी है, अब आप प्रॉपर्टी पर जा सकते हैं, यानी कि आपका जो डोमेन है उसकी सारी की सारी चीज़ें आप यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेंगी। काफ़ी लोग पूछते हैं कि ये काम कैसे किया जाता है आ, कई वीडियोस में, तो मैंने आज आप लोगों को बता दिया कि ये भी कैसे किया जाता है, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को आज का वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा। ये जो हंटिंग कोडर प्रोजेक्ट है इसको मैं यहीं पर ख़त्म करूँगा। हो सकता है फ्यूचर में आप लोगों को कुछ ब्लॉग्स यहाँ पर देखने को मिल जाए, हो सकता है इसको मैं आगे लेकर जाऊँ क्योंकि ये एक बहुत अच्छी टेम्पलेट बन गई है और मेरे हिसाब से अगर हम इस पर अच्छा कंटेंट डालें हंटिंग कोडर पर तो काफ़ी स्कोप है, तो मैं इसको एज अ ब्लॉग आगे लेकर जा सकता हूँ। कुछ भी मुझे लिखना होगा तो शायद मैं इस पर लिखूँगा और ये जो हमारे डमी पोस्ट हैं वो फ्यूचर में आप लोग को देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन huntingcoder.com काम करे इसका मैं थोड़ा वेट करना चाहता हूँ और मैं ये श्योर होना चाहता हूँ कि huntingcoder.com चलेगा, ठीक है। बट चलेगा, चलेगा, मैंने कई बार ये चीज़ें करी हैं, आप लोग बिल्कुल चिंता मत करना। अगर अपने डोमेन के साथ आप लोग ऐसा कर रहे हो तो थोड़ा सा टाइम लगता है। और जिस तरह से मैंने गोडैडी, आप लोग नेमचीप भी यूज़ कर सकते हो, जिस तरह से मैंने गोडैडी आपको दिखाया, सर्च कंसोल एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, फ्री है, आप इसको यूज़ कर सकते हो। गूगल एनालिटिक्स भी आप लोग कुछ सिमिलर वे में इनकॉर्पोरेट कर सकते हो, बहुत ही सिंपल सा फंडा होता है उसका। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.